नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Chiniya classes पर। तो आज अपने बात करेंगे राजस्थान कृषि पर्यवेक्षक अर्थात agriculture supervisor परीक्षा के फाइनल रिजल्ट को लेकर नया अपडेट आ रहा है। तो क्या है इससे जुड़ी पूरी जानकारी, कब तक रिजल्ट घोषित किया जा सकता है, तो संपूर्ण जानकारी पे अपने संक्षिप्त रूप में चर्चा करने वाले हैं। छोटी सी वीडियो रहेगी, शुरू से अंत तक बने रहें ताकि संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से क्लियर हो सके। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार पधार रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें और हमसे जुड़े रहें ताकि आपको इसी प्रकार प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित अपडेट चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो, agriculture supervisor result. तो राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड ने 18 सितंबर 2021 को इसका जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया था। उसके बाद में इसके लिए उत्तर कुंजी जारी की गई थी और उसके बाद में रिजल्ट जारी किया गया था और उसके बाद में इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी किया गया था और उसके बाद में फिर नोटिफिकेशन जारी करके आ, कुछ बच्चे जो नहीं पहुंच सके उसके लिए इसमें मौका भी दिया गया था। और वो सारी प्रोसेस होने के बाद में अब न्यूज़ निकल के आ रही है कि रिजल्ट है वो कब तक या फाइनल जो मेरिट लिस्ट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद में जो दो गुना पास किए गए थे विद्यार्थी, उनमें अब फाइनल सेलेक्ट होने के बाद में जो लिस्ट या जो रिजल्ट जारी किया जाएगा उसके लिए जो न्यूज़ है वो निकल के आ रही है। तो अब अपने देखते हैं क्या डेट है, कब इसका रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। तो ये न्यूज़पेपर की कटिंग है, न्यूज़पेपर में जानकारी प्रकाशित की गई है। इसमें ग्राम सेवक रिजल्ट के बारे में कहा गया है। इसके बाद में इसमें आगे कृषि पर्यवेक्षक रिजल्ट से संबंधित बहुत ही उपयोगी जानकारी दी गई है। तो इस पर संपूर्ण जानकारी पे अपनी चर्चा करेंगे ताकि दोनों जानकारी अपने को अच्छे से क्लियर हो सके कि वीडियो का रिजल्ट कब तक आएगा और agriculture supervisor का फाइनल रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो इसमें कहा गया जल्द आएगा ग्राम विकास अधिकारी का परिणाम अर्थात वीडियो का रिजल्ट। तो इसमें देखिए आगे क्या कहा गया है। इसमें कहा गया है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा ग्राम विकास अधिकारी का परिणाम इसी माह में जारी किया जाएगा। यानी कि ये मार्च मंथ की बात हो रही है और इससे संबंधित जानकारी ये भी निकल के आ रही कि हो सकता है फर्स्ट वीक तक इसका रिजल्ट है वो जारी किया जा सकता है, लेकिन ये संभावित डेट है तो रिजल्ट कब तक जारी होता है इसको देखने वाली बात रहेगी। फिर देखिए आगे इसमें कहा गया फिलहाल चयन बोर्ड इसकी तैयारियां करने में लगा हुआ है। और फिर देखिए आगे इसमें कहा गया है बेरोजगार संघ के उपेन यादव ने बताया है कि चयन बोर्ड ने चयन बोर्ड में अधिकारियों से बात हुई, जिसके अनुसार इसमें कहा गया है 12 मार्च से पहले कृषि पर्यवेक्षक भर्ती का परिणाम घोषित होगा। तो देखिए बहुत ही उपयोगी न्यूज़ निकल के आ रही है कि 12 मार्च से पहले कृषि पर्यवेक्षक भर्ती का रिजल्ट है वो घोषित होगा। वहीं अन्य भर्तियों का परिणाम भी जल्द जारी कर दिया जाएगा। यानी कि जो अभ्यर्थी अन्य कर्मचारी चयन बोर्ड था बहुत सी प्रयोग जो परीक्षाएं आयोजित करवाई गई थी उनके रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, तो वह भी रिजल्ट अब जल्द से जल्द जारी किए जा सकते हैं। और agriculture supervisor की जो फाइनल रिजल्ट की बात करें तो वो इसमें बता रखा है, न्यूज़पेपर में प्रकाशित हुआ है ये जानकारी। तो 12 मार्च से पहले कृषि पर्यवेक्षक भर्ती का परिणाम है वो घोषित होने वाला है। तो ये थी इससे संबंधित महत्वपूर्ण व उपयोगी जानकारी। उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि उपयोगी एवं नवीनतम जानकारियाँ आपको हमारे चैनल के माध्यम से हमेशा समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो हम मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।